इस हालात को देखने के बाद।
सर, तो कल आप लोगों ने एक शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया था, घेराव किया था, आज तोड़फोड़ क्यों?
आज कहाँ से तोड़फोड़, क्या तोड़फोड़?
वीडियो में से कुर्सियां टूटती दिख रही हैं साहब।
सर, एक कुकर्म कोई मिलता नहीं है, जाकर के जो है आ, आ, दो ठो आप ले आते हो वॉच गार्ड को और इसको छोड़ देते हो कम, कमाने के लिए। आप हॉस्टल बंद करोगे ना, जब हॉस्टल में दारू पकड़ाया, कुकर्म हुए तो सील करेंगे ना, ये सील कर ही नहीं रहे हैं। अब पूरा हॉस्टल मालिक शराब का अड्डा और सेक्सुअल अड्डा बना हुआ है। आज बिहार में पहले था एजुकेशन माफिया और health mafia. Paras hostel hospital के बारे में जानने, कल भी मार दिया पांच लाख रुपया को लेके। उसके बाद यहां पर हुआ बालू माफिया, जमीन माफिया, बीच सब शुरू हो गया अब शराब माफिया, सबसे ज्यादा आज सेक्स माफिया, सेक्स रैकेटर इस बिहार में सबको पता है। होटल में क्या क्या होते हैं, कहाँ जाते हैं, थानेदार के साथ सेटिंग क्या है, कितना मंथली देना है, डीएसपी एसपी के साथ कितने सेटिंग है, नेताओं के पड़ोसे जाते हैं, डिप्टी मेयर पकड़ाए गया के मेयर हो गए, नेताजी पॉर्न देख रहे थे, डिप्टी सीएम हो गए कर्नाटक में। अब नेताजी पॉर्न देखेंगे, विधानसभा में ही मोलेस्टिंग करेंगे और डिप्टी सीएम हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश में जो जिसका भी सीडी आता है सेक्स करते हुए, वो मंत्री हो जाते हैं। तो सर कोई मापदंड है, कोई तो आवाज उठाएगा, कहीं तो बचेगी बच्ची। किसी की तो जिम्मेदारी है बेटी बहन बचाने की।
सर, तो कल जी सर, कल आपके पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया, आज भी आप फिर वही कर रहे हैं, कहीं ना कहीं कहीं तो लाइन ड्रॉ होगा।
सर गोली, जब गोली खाने की तैयारी है ना, आप अभी एक ही फैमिली के चौदह आदमी को एसिड अटैक कर दिया। गंदा आदमी, एक ताकतवर आदमी डेली उस गरीब मोहल्ले में जाके बच्चों को छेड़ता था और रोकने पर एसिड अटैक कर दिया। आज तक एक मुखिया भी मिलने नहीं गए। आज हाजीपुर जाकर के हमें देखना पड़ा, खाने तक के लिए पैसे नहीं थे, मासूम बच्ची रो रही थी।
सर, नेता प्रतिपक्ष कहते हैं जी, इन मुद्दों पर नेता प्रतिपक्ष कहते हैं कि हमें वोट तो आपने दिया नहीं है, जिसको वोट दिया उसे समझ, तो आपको भी तो वोट नहीं मिला है, आप क्यों बेचैन है?
मेरा तो मन कर रहा था, खून खोल रहा था। सर मुझको कौन कौन क्या बोलते हैं सर, छोड़ दीजिए। सर गोबर और शुगर के गू के बारे में कुछ चर्चा मत कीजिए। ये लोग सर गोबर गोबर भी नहीं है सर। ये जो नेता लोग हैं, जो लोग जात पात और धर्म मजहब की राजनीति में उलझे हुए हैं सर, इन लोगों के बारे में चर्चा छोड़ दीजिए। नीतीश बाबू को शराब हर घर में अरबों खरबों का शराब बिक रहा है, रेवेन्यू समाप्त हो रही है, गुटखा बंद, अरे भाई सिगरेट बंद करो, तंबाकू बंद करिए। सबसे ज़्यादा तो कैंसर तंबाकू से है और नेता सबसे ज़्यादा तंबाकू खाता है, तो पहले तंबाकू बंद कीजिए ना। गुटखा रजनी पूरा सबसे ज़्यादा गांजा तो दुनिया ही मार देता है, तो गांजा बंद नहीं, खैनी बंद नहीं, सिगरेट बंद नहीं,
गांजा भी खुलेआम मिलता है बिहार में, एक सैंतालीस बंद नहीं।
इक्कीस सैतालीस और लड़की बंद नहीं, लेकिन चल रहा है। भैया आप उन लोगों से पूछिए, मैं मानवता के लिए संकल्पित हूँ, प्रतिबद्ध हूँ। बिहार मेरा है, बिहार मेरे घर है, मेरी बेटी है, मेरी बहन है। हम आज़ादी की आवाज़ के लिए किसी भी हद तक जाएंगे, अपने संकल्प के लिए। हम सच है कि मैं अपनी मर्यादाओं को लांघना होगा तो लांघेंगे। संविधान और लोकतंत्र इन्हीं लोगों से खतरा है। इन संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए इन लोगों को खत्म होना ही चाहिए।
तो मतलब आपका सीधा तौर पर कहना है कि विरोध नहीं कीजिएगा, विद्रोह कीजिएगा।
हम विद्रोही जाने ही जाते हैं, हम विद्रोही करते हैं। विरोध का क्या मतलब है? विरोध से इन लोगों पर जी
अगला स्टेप क्या होगा आपका? अब तो लगातार अगला स्टेप क्या होगा आपका? लगातार आप
लगातार अस्पताल, अभी पारस हॉस्टल, हॉस्पिटल जो है कल एक बच्चों को मार दिया है, पाँच लाख मरे हुए को पाँच लाख रुपया ले लिया।
जी
एक ही बेटा था हाजीपुर में, गोली मारा क्रिमिनल ने। पारस हॉस्पिटल के खिलाफ जंग की आवाज़ होगी।
जी, पुतला भी फूकने जा रहे हैं आप।
आज शाम में पुतला भी फूकेंगे, पूरे बिहार में पुतला फूकेंगे और आर पार की लड़ाई भी होगी सर, चिंता ना करिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर।